हेलो दोस्तों, नमस्कार। Nikhil Stock Academy में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आज IT sector से रिलेटेड दो बिजनेस मॉडल के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला है TCS, दूसरा है इन्फोसिस। उनको कंप्लीट Technical Chart के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे कि इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी भी की जा सकती है, क्योंकि क्वार्टरली रिजल्ट है बहुत ही डाउन आए हैं और बहुत ही करेक्शन हो चुका है इन स्टॉक में, तो अपने को बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी चाहिए या और ज़्यादा करेक्शन हो सकती है। Technical Chart के थ्रू दोस्तों समझने की कोशिश करेंगे कि मेजर सपोर्ट इनके कहाँ पे है। और दोस्तों ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि Technical Chart को, प्राइस एक्शन को किस तरह से रीड किया जाता है। दोस्तों आप किसी स्टॉक में पहले से इन्वेस्ट हो या किसी स्टॉक में फंसे हो तो live Technical Chart Analysis class होती है शाम को आठ बजे से लेकर दस बजे तक। आप किसी स्टॉक के बारे में या Technical Chart से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हो, लाइव जुड़ सकते हो। दोस्तों हेवल्स इंडिया, भारत, भारत फोर्ज और डीमार्ट के बारे में डिस्कस किया, पहले से इन्वेस्ट हो या फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो इन वीडियो को देख के डिसाइड कर सकते हो कि अपने को किस तरह से इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन के ऑल पर जरूर क्लिक कीजिए, जिससे कि नया वीडियो आने पर आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। अब चलते हैं Technical Chart में। ये दोस्तों TCS का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है। सबसे पहले देखिए अपन प्राइस एक्शन को रीड करते हैं, स्टेप बाय स्टेप हम डिस्कस करेंगे। एक ये प्राइस एक्शन का था, ये कि 18 से लेके अभी तक ये कंसोलिडेट फेज में था। पहले सबसे बार अपने को तीन ट्रेंड होते हैं, एक होता है अप ट्रेंड होता है, एक डाउन ट्रेंड होता है, तो साइडवेज होता है तीन। तो ये देखिए साइडवेज है। अप ट्रेंड की क्या पहचान होती है, लेफ्ट कोने से लेकर राइट की तरफ अगर प्राइस का मूवमेंट ऊपर की तरफ जाता है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूं, थोड़ा वीडियो बड़ा हो सकता है लेकिन दोस्तों आपको लर्निंग बहुत मिलेगी और आप अपने इन्वेस्टमेंट का तरीका बदल सकते हो। ये देखिए लेफ्ट कोने से लेकर राइट की तरफ अगर ऊपर की तरफ प्राइस का मूवमेंट होता है तो आप उसका अप ट्रेंड बोला जाता है। दूसरा होता है डाउन ट्रेंड, तो डाउन ट्रेंड का लेफ्ट टॉप से लेकर नीचे की तरफ आता है तो उसको डाउन ट्रेंड बोलते हैं। तीसरा होता है साइडवेज, तो लेफ्ट मिडिल से लेके और राइट के मिडिल तक जाता है तो उसको साइडवेज बोलते हैं। मतलब अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज को हमने समझा। अब बात करते हैं कि अप ट्रेंड को और किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अप ट्रेंड के देखिए हायर टॉप हायर बॉटम बनते हैं किस तरह से। ऊपर की तरफ अगर प्राइस का मूवमेंट जाता है, ये टॉप मान लिया, एक बॉटम माना, टॉप और बॉटम को मानने के बाद ऊपर का हायर हो गया, हायर टॉप हो गया, ऊपर की तरफ जा रहा है प्राइस तो हायर टॉप हो, मतलब अप ट्रेंड में आपको हायर टॉप हायर बॉटम मिलते हैं। फिर डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ, डाउन ट्रेंड में क्या है कि लोअर टॉप लोअर बॉटम मिलते हैं। नीचे की तरफ आया प्राइस, ये टॉप मान लिया, ये lower top lower top lower bottom, तो मतलब प्राइस का नीचे की मूवमेंट है तो lower top lower bottom price में मिलते हैं। ये देखिए कोई भी स्टॉक अपने ट्रेंड को चेंज करना चाहता है तो पहले लोअर टॉप होते हैं उनको ब्रेकआउट करेगा। यहाँ पर आया, पहले ये लोअर टॉप को ब्रेकआउट देके यहाँ रेजिस्टेंस मिला, इसको ब्रेकआउट किया लेकिन ये वापस अंदर की तरफ आ गया, मतलब ब्रेकआउट फेल हो गया। अगर बड़े टाइम फ्रेम में देखेंगे तो आपको एक कैंडल मिलेगी, इस तरह से देख सकते हो।
ये ब्रेकआउट शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल बनी थी और ये ब्रेकआउट फेल होके फिर नीचे की तरफ वापस आ गया। तो अपने को ये भी ध्यान रखना है, अगर बाइंग अपॉर्चुनिटी ट्रेंड को देख के बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी चाहिए, ऊपर की तरफ कब निकलेगा, तब आपकी प्राइस होगी लगभग मान लीजिए अभी प्रेजेंट टाइम की बात करें तो 32 मतलब 3300 के लगभग, 3300 के लगभग अगर ऊपर की तरफ जाता है तब इसमें एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी की जा सकती है, अदरवाइज नहीं की जा सकती है। ये अपना ट्रेंड की बात करें। अब बात करते हैं अपन मेजर सपोर्ट की बात करेंगे कि कहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी चाहिए वो भी। अब बात करते हैं कि trend reversing candlestick pattern होते हैं, जैसे morning star formation, hammer candlestick pattern या फिर बाद में सैंडविच टाइप के Candlestick Pattern होते हैं, तो उसको अपन किस तरह से समझते हैं ये देखिए। थोड़ा मैं टाइम फ्रेम बड़ा कर लेता हूँ। दोस्तों अपने Technical Chart से रिलेटेड वीडियो बना रखे हैं, आप जाके उनको देख सकते हो Playlist में, प्ले लिंक डिस्क्रिप्शन में है Playlist का, जिससे कि आप लर्निंग सीख सकते हो। ये देखिए इसमें क्या हुआ है, आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या हुआ है, एक ये ऊपर की तरफ गया प्राइस, यहाँ एक ये इसको बोलते हैं हैंगिंग मैन पैटर्न बोलते हैं, और डाउन ट्रेंड में आया, मतलब trend reversing Candlestick Pattern बनाया। अगर एक टाइम फ्रेम अच्छी कैंडल स्टिक नहीं बनती है तो बड़े टाइम फ्रेम में भी अपन देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर शूटिंग स्टार कैंडल बना है, यहाँ पर शूटिंग स्टार कैंडल बना है, डबल टॉप पैटर्न भी बना है, यहाँ पर बुलिश इनगल्फिंग पैटर्न बना है। तो ये ट्रेंड रिवर्सिंग वाले Candlestick Pattern होते हैं जो आप धीरे धीरे मतलब कि स्टेप बाय स्टेप देखोगे तो समझ जाओगे। कई कई बार होता है, देखिए यहाँ पर कौन से Candlestick Pattern, यहाँ पर कोई Candlestick Pattern ऐसा समझ में नहीं आ रहा, तो दूसरा कोई पैटर्न बनाता है। यहाँ पर देखिए डबल बॉटम पैटर्न बनाया है, डबल बॉटम टाइप का पैटर्न बना रखा है, ये देखो डबल बॉटम पैटर्न बनाया और फिर ऊपर की तरफ निकल गया। तो अगर Candlestick Pattern नहीं समझ में आती है तो कोई ना कोई वो पैटर्न बनाता है, उस तरह से भी देख सकते हो। प्रेजेंट टाइम की बात करें, कल इसमें मार्केट में रिजल्ट मतलब रिजल्ट आए थे तभी इसके बहुत ही खराब रिजल्ट हैं, TCS के भी खराब हो, इन्फोसिस के भी खराब है। तो ये देख सकते हो कि एक शूटिंग मतलब कि शूटिंग स्टार, ये शूटिंग स्टार क्या, ये तो डोजी टाइप की कैंडल बनाई, हैमर टाइप में बनाया था, लेकिन एक चीज़ आप देख पाओगे कि यहाँ पर इसको रिकवर किया वापस, मतलब जो गैप डाउन ओपनिंग हुई थी, ये गैप डाउन कब मतलब कि कितने हुई थी, लगभग 200 पॉइंट के लगभग गैप डाउन ओपनिंग हुई, फिर उसको रिकवर कर लिया। तो मतलब कि एक बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर बन सकती थी। लेकिन मेजर सपोर्ट की बात करें तो अपन बात करेंगे, अगर ये प्राइस के लगभग 3900 के लगभग या 3900 मान लीजिए 3950 के लगभग अगर कभी वापस मिलता है तो बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी, क्योंकि अभी तक कोई ट्रेंड चेंज नहीं हुआ है। ट्रेंड चेंज कब होगा दोस्तों? ट्रेंड चेंज हमने देखा, एक तो ये देख लेते हैं कि एक ट्रेंड लाइन में ड्रॉ करता हूँ, उसके ऊपर जाएगा तभी ये वापस ऊपर की तरफ जाएगा, तब तक ये मान लीजिए नीचे ही रहने वाला है। कौन सी ट्रेंड लाइन है ये देखिए, यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन है, ट्रेंड लाइन को यहाँ पर trend reversing Candlestick Pattern बन, बनेगा, तब इसमें ऊपर की तरफ मतलब ऊपर की तरफ इस ट्रेंड लाइन के पास में यहाँ पर एक दो दिन रुके या फिर अचानक ब्रेकआउट हो तो रिट्रेसमेंट होता है, पुल बैक होता है पैटर्न, उसको ब्रेकआउट करके फिर ऊपर की तरफ निकलेगा, तब बाइंग अपॉर्चुनिटी की जा सकती है। प्राइस लगभग है 3500 के लगभग।
अदरवाइज मेजर सपोर्ट यहाँ पर बना हुआ है 2950 के लगभग, अगर यहाँ पर अवेलेबल होता है, हो भी सकता है, तो अपने को वहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी कर सकते हो। वेट कीजिए, जल्दबाजी नहीं कीजिए। दो दिन में देख सकते हो आपकी इसमें आज क्या है, मार्केट भी चल भी रहा है, लेकिन फिर भी देखिए शूटिंग स्टार कैंडल बनाने के बाद में ऊपर की तरफ प्राइस का मूवमेंट नहीं गया, नीचे की तरफ वापस आएगा गया। तो ये नीचे इस अगर हैमर को जो Candlestick Pattern बनी इसको अगर ब्रेक डाउन कर देता है तो आपको वापस वो पहले वाले सपोर्ट के पास में 2950 के लगभग आपको टारगेट दिखाई दे सकते हैं। वहाँ से कोई ट्रेंड रिवर्सिंग Candlestick Pattern बनेगा तब अपन बाइंग अपॉर्चुनिटी की जा सकती है। प्राइस लगभग हमने देखा 2950 के लगभग वहाँ पर। तो इस तरह से आप स्टॉक में TCS में बाइंग अपॉर्चुनिटी कर सकते हो। मैं अभी वेट करना चाहिए क्योंकि शूटिंग स्टार जैसे देखा है तो हैमर Candlestick Pattern बनने के बावजूद ही और क्वार्टरली रिजल्ट बहुत ही डाउन आए, तो अभी एक दो मतलब लगभग एक दो महीने इसी क्वार्टरली में तो आपको ये डाउन ही मिलेगा। तो अगर कभी ये बाइंग अपॉर्चुनिटी लगभग 2950 के लगभग मिलता है तो बाइंग अपॉर्चुनिटी फिर से कर जाए। इसमें अगर और व्यू देखें तो आपको इतना रिटर्न नहीं मिल पाएगा जितना कि आप सोच रहे हो कि तीन गुना चार गुना हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें आपको 20 से फिफ्टीन ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट के लगभग ही रिटर्न मिल पाएगा, 20 से 25 मिल सकता है मैक्सिमम रिटर्न। अब बात करते हैं, देखिए दोस्तों दूसरा स्टॉक है इन्फोसिस। ये इन्फोसिस इन्फोसिस का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है। जो हमने TCS देखा था, TCS है प्राइस मतलब टॉप से लगभग 20% के लगभग करेक्शन में है, और इन्फोसिस है, इन्फोसिस 30% के लगभग करेक्शन में। इन्फोसिस का देखिए अपन ने ट्रेंड देख लिया, ब्रीफ में मैं बता देता हूँ। अप ट्रेंड होता है, अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड को, ये अभी डाउन ट्रेंड में चल रहा है। डाउन ट्रेंड के lower top lower bottom pattern बन रहे थे, हमने पहले भी डिस्कस किया था कि इसको ब्रेकआउट करेगा तब ये प्राइस में अच्छा मूवमेंट आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। ये मेजर सपोर्ट था इसका, सपोर्ट को इसने गैप डाउन ओपनिंग के साथ तोड़ दिया है। अब कंडीशन अपने टारगेट क्या होना चाहिए, अब टारगेट ये होना चाहिए ऊपर की तरफ आज गैप अप ओपनिंग हुआ फिर लेकिन नीचे की तरफ। अगर ये शूटिंग जो हैमर कैंडल बहुत ही शानदार हैमर Candlestick Pattern बनाया है, अगर इसके पास में होता है धीरे धीरे छोटी छोटी क्वांटिटी में इन्फोसिस में किया जा सकता है। क्वार्टरली इसके रिजल्ट बहुत ही खराब है, लेकिन एकदम बेस्ट मतलब थर्टी परसेंट के लगभग करेक्शन में है, और यहाँ पर इतनी करेक्शन होने के बावजूद इसमें देखो हैमर Candlestick Pattern बनाए और धीरे धीरे रिकवर हो सकता है। साथ में क्वांटिटी नहीं अपने को बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी है, धीरे धीरे छोटी छोटी स्मॉल क्वांटिटी में आप अगर ऊपर की तरफ निकलता है तब आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी धीरे धीरे बढ़ा सकते हो। ध्यान रखना मेजर इसका रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस आपको 1350 के लगभग 1370 है जो भी है, ये जो लाइन है यहाँ पर मेजर सपोर्ट है, ये सपोर्ट जरूर मिलेगा। इसको अगर ब्रेक सॉरी रेजिस्टेंस मिलेगा, इसको अगर ब्रेकआउट करता है तो पहले वाले जो रेजिस्टेंस है वहां पर मिलेगा, ये देख सकते हो। ये इसको अगर ब्रेकआउट करेगा तब इसमें अच्छी रैली आएगी, तब तक ये इन्फोसिस अब देख सकते हो कि ये लगभग एक साल से इसी रेंज में, आज 18 अप्रैल है और आज ही 18 अप्रैल ये पहले का है, तो एक साल हो गई, एक साल में इसने जीरो परसेंट रिटर्न किया, माइनस में ही रिटर्न दिया है। तो आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी है तो अपना हिसाब से बाइंग अपॉर्चुनिटी कीजिए, ऐसे नहीं कि जल्दबाजी में बाइंग अपॉर्चुनिटी कर लिया।
अब 30 परसेंट के लगभग करेक्शन में है और बाइंग अपॉर्चुनिटी ट्रेंड की बात करें तो डाउन ट्रेंड चल रहा है। ऊपर की तरफ आपको मूवमेंट कब दिखाई देगा वो मैं बता देता हूँ। अच्छी रैली कब आएगी, इस ट्रेड लाइन को ऊपर की तरफ ब्रेकआउट कर देगा तब, लेकिन रेजिस्टेंस का ध्यान रखना, ये रेजिस्टेंस उसका पक्का काम करेगा। अगर इस ट्रेड लाइन को ब्रेकआउट कर देता है तो ये रेजिस्टेंस भी टूटने की पॉसिबिलिटी बन सकती है, क्योंकि इस ट्रेड लाइन का देखिए लगभग डेढ़ साल से लगभग इसी ट्रेड लाइन का ये रेजिस्टेंस ले रहा है। तो इस तरह से आप दोस्तों स्टॉक में रणनीति बना सकते हो दोनों में। और अब इसमें trend reversing candlestick pattern की बात कर लेते हैं थोड़ा, किस तरह से trend reversing candlestick pattern बने, थोड़ा टाइम फ्रेम बड़ा कर लेते हैं। देखिए हमने पहले दोस्तों डिस्कस किया था इसका कि एक ट्रायंगल पैटर्न बना रहा था, जो भी साथी पहले से जुड़े हुए हैं उनको बता हमने डिस्कस किया था कि एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा था। ट्रायंगल पैटर्न को अगर ब्रेकडाउन करता है तो आपको एक अच्छा सेलिंग प्रेशर दिखाई देगा। ये देखिए ट्रायंगल पैटर्न बन रहा था, इसको ब्रेकडाउन किया और ब्रेकडाउन करके फिर बाद में सपोर्ट ये था, अब सपोर्ट बन चुका था, ये सपोर्ट के पास में नजदीक आके यहाँ पर एक trend reversing candlestick pattern बनाए थे। कौन सा पैटर्न बनाया था, इसको बोलते हैं पियर्सिंग पैटर्न। मतलब पहले वाले रेड कैंडल को 70-80% के लगभग कवर कर लेता है तो उसको पियर्सिंग पैटर्न बोला जाता है। डाउन ट्रेंड में होगा और बॉटम में मिलता है, एग्जैक्ट बॉटम में था, लेकिन कंडीशन ये है कि एक ग्रीन कैंडल कंफर्मेशन कैंडल बननी चाहिए, तो यहाँ पर ग्रीन कैंडल नहीं बनी थी और फिर इसमें डाउन ट्रेंड वापस एक गैप डाउन ओपनिंग होके फिर आ गया। तो बाइंग अपॉर्चुनिटी की बात करें तो सबसे पहले इस ट्रेड लाइन का भी ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस जरूर मिलेगा। यहाँ देखिए double bottom sorry double top pattern बनाया था, किस तरह से ट्रायंगल पैटर्न को इसने ब्रेक डाउन किया था ये देखिए। यहाँ डबल टॉप पैटर्न बनाया, डबल टॉप पैटर्न बनाने के बाद में एम पैटर्न कंप्लीट हुआ, एम पैटर्न के साथ ही ट्रायंगल पैटर्न की ट्रेड लाइन थी उसको सपोर्ट ले रखा था, उसका ब्रेकडाउन हुआ, ये ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकडाउन हो गया साथ में, और फिर आप अच्छी से रैली दे मतलब सेलिंग प्रेशर देख सकते हो, अच्छा सेलिंग प्रेशर है। तो यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी अपने को धीरे धीरे की जा सकती है इन्फोसिस में। TCS में अभी अपने को वेट करना चाहिए, एक मेजर सपोर्ट के पास में यहाँ पर अवेलेबल है। यहाँ पर यहाँ देखिए एक Fibonacci Retracement होता है जो कि अपने किस तरह से कोई स्टॉक अप ट्रेंड में होता है तो डाउन ट्रेंड में कितना आ सकता है। ये देखिए लगभग एग्जैक्ट ही अपन बात करेंगे तो लगभग 50% के रिट्रेसमेंट के आसपास आके रुका हुआ है यहाँ पर। तो ऊपर की तरफ धीरे धीरे जाता है तो इसका मेजर सपोर्ट ये रहेगा और ऊपर की तरफ धीरे धीरे आप छोटी छोटी क्वांटिटी में बाइंग अपॉर्चुनिटी कर सकते हो इन्फोसिस में। TCS में वेट करना चाहिए, आपको बेहतरीन रिटर्न की बात करें तो इन्फोसिस में मिल सकते हैं, लेकिन प्रेजेंट टाइम में इन्फोसिस में अच्छी मतलब करेक्शन के अवेलेबल है और TCS में अभी मेजर सपोर्ट है, वहाँ पर भी आ सकता है। तो इस तरह से दोस्तों स्टॉक में रणनीति बना सकते हो। मेरे हिसाब से इन्फोसिस में धीरे धीरे क्वांटिटी बाइंग अपॉर्चुनिटी कर सकते हो, मेजर सपोर्ट रहेगा। ये जो हैमर Candlestick Pattern बना है इसका सपोर्ट रहेगा, इसको ब्रेकडाउन करता है तो फिर और ज़्यादा सेलिंग प्रेशर आ सकता है। इतनी क्वांटिटी की ऊपर की तरफ अगर चल बाइंग अपॉर्चुनिटी करने के बाद ऊपर की तरफ जाता है तब आप छोटी छोटी क्वांटिटी में और बढ़ा सकते हो।
और दोस्तों इस तरह से आप स्टॉक में रणनीति बना सकते हो। मेरे हिसाब से इन्फोसिस में बाइंग अपॉर्चुनिटी कर सकते हो, TCS में अभी वेट करना चाहिए। दोस्तों कि, किसी स्टॉक के बारे में एनालिसिस चाहते हो तो कमेंट में जरूर बताइए, उसके बारे में डिस्कस कर लेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो। और जिन मेहमानों ने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। और जो भी साथी है वो किसी स्टॉक के बारे में Technical Chart Analysis से क्लास मतलब कि लर्निंग सीखना चाहते हो तो शाम को आठ बजे से दस बजे के बीच में मैं आता हूँ। आप स्टॉक के बारे में इन्वेस्ट हो तो उसको लाइव अपने Technical Chart के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे कि अपने को कहाँ कहाँ बाइंग अपॉर्चुनिटी करनी चाहिए, कहाँ कहाँ आपको रेजिस्टेंस मिलेंगे। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।